दोस्तों, अगर आप भी अभी के टाइम पे बीस हज़ार के बजट में कोई सा एक best camera smartphone ढूंढ रहे हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो में आए, क्योंकि इस वीडियो में आपको टॉप फाइव बेस्ट और लेटेस्ट कैमरा स्मार्टफोन्स के बारे में बताने वाला हूं, जिन्हें आपको ट्वेंटी थाउजेंड के बजट में जरूर कंसिडर करना चाहिए। बात करो कुछ फीचर्स की, तो यहाँ पर फ्लैगशिप लेवल का कैमरा मिलने वाला है, OIS का सपोर्ट मिल जाएगा, 4K तक आप वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। उसके साथ साथ मिड रेंज या फिर अबोव मिड रेंज लेवल की परफॉर्मेंस मिलेगी और बहुत ही अच्छी स्पेक्स भी मिल जाएगी। तो बिना किसी तरीके इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और बात कर लेते हैं लिस्ट में नंबर फिफ्थ पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है मोटोरोला की तरफ से मोटो जी एटी फाइव, जो कि रिसेंटली सेवनटीन एटीन थाउजेंड के आसपास लॉन्च हुआ है और one of the best specs के साथ आता है, जहां पर बहुत ही अच्छा और ब्यूटीफुल कर्व डिस्प्ले मिलेगा, अच्छी कैमरे की क्वालिटी मिल जाती है और अच्छा यूजर एक्सपीरियंस भी मिलता है। बाकी बात कर लेते हैं स्पेक्स की, तो यहाँ पर सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली three D curved AMOLED panel मिल जाती है, वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट मिलेगा, बैक में वीगन लेदर वाला डिजाइन है, साइड फ्रेम पॉलीकार्बोनेट की मिल जाती है। कर्व डिजाइन होने की वजह से इन हैंड स्मार्टफोन बहुत ही ज्यादा हैंडी फील होता है और लाइट वेट भी है। परफॉर्मेंस में देखो स्नैपड्रैगन सेवन एस जेन थ्री वाला प्रोसेसर मिलता है, मतलब एवरेज परफॉर्मेंस मिलने वाली है, चार लाख के आसपास तक का तो स्कोर मिलेगा। स्मार्टफोन एंड्रॉइड फोर्टीन के साथ आता है, यहाँ पर दो साल तक के मेजर ओएस अपडेट मिल जाएंगे। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, थर्टी थ्री वोल्ट का चार्जिंग सपोर्ट है। अभी बात करो कैमरे की, तो फिफ्टी प्लस एट मेगापिक्सल का डुअल कैमरा है। मेन कैमरे में सोनी का लीटिया सिक्स हंड्रेड वाला सेंसर मिल जाएगा, OIS का सपोर्ट है और जो वाइड एंगल कैमरा है उससे आप एज अ मैक्रो शूटर भी यूज कर पाएंगे। देखो कैमरे की क्वालिटी मुझे ओवरऑल अच्छी देखने को मिली है, OIS का सपोर्ट भी मिल जाता है। हालांकि 4K तक आप यहाँ पर वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाएंगे, पर उसके अलावा पोर्ट्रेट मोड और फोटोज की क्वालिटी अच्छी देखने को मिलती है। फ्रंट में थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर दिया गया है, डुअल स्पीकर्स मिल जाते हैं। और फाइनली बात करूँ प्राइसिंग की, तो स्मार्टफोन का eight plus one twenty eight GB ROM वाला वेरिएंट सेवनटीन ट्रिपल नाइन में मिलता है। अभी बात कर लेते हैं लिस्ट में नंबर फोर्थ पे हमने रखा है रियलमी की तरफ से पी वन प्रो और नार्जो सेवेंटी प्रो को। देखो अगर आपको फ्लैट डिजाइन के साथ आने वाला स्मार्टफोन चाहिए और आपका बजट थोड़ा सा कम है, मतलब पंद्रह सोलह हजार के आसपास भी है, तो नार्जो सेवेंटी प्रो एक बहुत ही अच्छी चॉइस है और फ्लैगशिप कैमरा सेंसर के साथ भी आता है। बाकी अगर आपको कैमरे के साथ साथ अच्छा लुक अच्छा डिजाइन भी चाहिए तो रियलमी की तरफ से पी वन प्रो एक अच्छी चॉइस हो सकती है। यहाँ पर सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली सुपर एमोलेड कर्व डिस्प्ले मिल जाती है, वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट है। बात करूँ परफॉर्मेंस की, तो स्नैपड्रैगन सिक्स जेन वन वाला प्रोसेसर मिलता है जो कि ठीक ठाक सी परफॉर्मेंस निकाल के दे देगा। पाँच से छह लाख के आसपास तक का तो स्कोर आता है। स्मार्टफोन एंड्रॉइड फोर्टीन के साथ आता है। यहाँ पर फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी और फोर्टी फाइव वोट का चार्जिंग सपोर्ट मिल जाएगा। अभी बात करूँ कैमरे की, तो बैक में फिफ्टी प्लस एट मेगापिक्सल का डुअल कैमरा है। यहाँ पर भी सोनी का लीट या सिक्स हंड्रेड वाला सेंसर मिल जाता है, पर 4K तक आप वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे और OIS का सपोर्ट भी है। और ओवरऑल कैमरे की क्वालिटी ठीक ठाक सी देखने को मिलती है। फ्रंट में सिक्सटीन मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिलेगा, यहाँ पर डुअल स्पीकर्स मिल जाएंगे। और फाइनली बात करो प्राइसिंग की, तो करंटली स्मार्टफोन का eight plus one twenty eight GB ROM वाला वेरिएंट एटीन ट्रिपल नाइन में मिलता है। नार्जो सेवेंटी प्रो के साथ जाते हैं तो वहां पर एक्स्ट्रा टू थाउजेंड का डिस्काउंट मिल जाएगा। करंटली सेवनटीन ट्रिपल नाइन के आसपास है, कूपन लगाने के बाद फिफ्टीन ट्रिपल नाइन में मिलता है। देखो दोस्तों अगर आप थोड़ा सा वेट कर सकते हैं तो अंडर ट्वेंटी थाउजेंड के बजट में रियलमी की तरफ से 13 प्लस भी आने वाला है और उसे भी कंसिडर किया जा सकता है। बात कर लेते हैं लिस्ट में नंबर थर्ड पे हमने रखा है आईकू की तरफ से iQOO Z9 और वीवो की तरफ से T3 को। दोनों ही स्मार्टफोन ऑलमोस्ट सेम स्पेक्स के साथ आते हैं और एक वेल बैलेंस और ऑलराउंडर चॉइस रहने वाले हैं बीस हजार के अंडर, जहां पर अच्छा कैमरा तो मिलेगा ही, उसके साथ साथ अच्छी परफॉर्मेंस भी मिल जाती है और अच्छी ब्रांड की तरफ से भी आता है। बाकी पर्सनली मैं रिकमेंड करूँ तो T3 आपके लिए एक बेटर चॉइस रहने वाली है, जहां पर अच्छी ब्रांड वैल्यू के साथ साथ अच्छा डिजाइन मिलता है। Z9 भी अच्छा है, बाकी उसकी बिल्ड क्वालिटी थोड़ी सी मुझे इतनी अच्छी नहीं देखने को मिली है। बात कर लेते हैं T3 के स्पेक्स की, तो यहाँ पर 6.67 इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट दिया गया है। मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 7200 वाला प्रोसेसर मिलता है, स्मार्टफोन एंड्रॉइड 14 के साथ आता है। यहाँ पर 5000 एम एच की बैटरी और 44 वोट का चार्जिंग सपोर्ट मिलेगा। बात कर लेते हैं कैमरे की, बैक में 50 प्लस 2 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा है। अनफॉर्चुनेटली देखो कोई भी वाइड एंगल कैमरा नहीं मिलता है और जो दूसरा कैमरा वो सिर्फ 2 मेगापिक्सल का बोके शूटर है, तो वो भी कोई काम का नहीं है। मेन कैमरा काम का है, जहाँ पर I M X eight eight two वाला सेंसर है, OIS का सपोर्ट है और 4K तक की वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे और ओवरऑल कैमरे की क्वालिटी भी यहाँ पर अच्छी है। बाकी फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर है, डुअल स्पीकर्स मिल जाते हैं। और फाइनली बात करो प्राइसिंग की, तो स्मार्टफोन का eight plus one twenty eight GB ROM वाला वेरिएंट नाइनटीन ट्रिपल नाइन में मिलता है। अभी बात कर लेते हैं लिस्ट नंबर सेकंड पे हमने रखा है सैमसंग की तरफ से गैलेक्सी M35 को। दोस्तों नो डाउट सैमसंग स्मार्टफोन में परफॉर्मेंस इतनी अच्छी देखने को नहीं मिलती है, पर बात करें अगर यूजर एक्सपीरियंस की, ब्रांड वैल्यू और कैमरे की क्वालिटी की, तो वो एकदम टॉप नॉच लेवल की देखने को मिल जाती है। तो अगर आपको इसे एक नॉन चाइनीज स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं तो M35 को कंसिडर किया जा सकता है। रिसेंटली लॉन्च हुआ है। यहाँ पर 6.6 इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलेगी, पंच होल वाला डिजाइन है, वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट मिलेगा, प्लास्टिक बॉडी के साथ आता है और स्मार्टफोन इन एंड थोड़ा सा मोटा और भारी फील होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर छह हजार एम एच की बैटरी मिल जाएगी, 25 वोट का चार्जिंग सपोर्ट है। पर देखो दोस्तों अनफॉर्चुनेटली इन बॉक्स कोई भी चार्जिंग अडेप्टर नहीं मिलता है, उसे आपको अलग से परचेस करना पड़ेगा। बाकी सैमसंग का ही एक्सिनोस 1380 वाला प्रोसेसर मिल जाएगा, ठीक ठाक से परफॉर्मेंस निकाल के दे देगा। हार्डकोर गेमिंग यहाँ पर आप नहीं कर सकते हैं। स्मार्टफोन एंड्रॉइड 14 के साथ आता है। बात करो कैमरे की, तो बैक में 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, जहां पर OIS का सपोर्ट भी मिलता है, दूसरा 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और तीसरा यूजलेस 2 मेगापिक्सल का मैक्रो शूटर मिलेगा। फ्रंट में 13 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिल जाएगा। मेन कैमरे से आप 4K तक की वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं और फोटो रिमास्टर, ऑब्जेक्ट इरेजर जैसे बहुत सारे फोटोग्राफिक मोड्स भी मिल जाते हैं। सैमसंग का स्मार्टफोन है तो कैमरे की क्वालिटी अच्छी मिलती है। बाकी गेम बूस्टर मोड मिल जाएगा। और फाइनली बात करूँ प्राइसिंग की, तो स्मार्टफोन का six plus one twenty eight GB ROM वाला वेरिएंट नाइनटीन ट्रिपल नाइन में मिलता है। अभी दोस्तों फाइनली बात कर लेते हैं लिस्ट नंबर 1 पे हमने एज यूजुअल मोटोरोला की तरफ से एज फिफ्टी फ्यूजन को रखा है, जो कि 22,000 के आसपास अवेलेबल है, इंक्लूडिंग बैंक ऑफर ट्वेंटी ट्रिपल नाइन के आसपास मिल जाता है। बजट बढ़ा सकते हो थोड़ा सा भी और बैंक ऑफर अवेलेबल है, तो एज फिफ्टी फ्यूजन स्टील ट्वेंटी ट्वेंटी वन थाउजेंड के बजट में एक बहुत ही अच्छी चॉइस है। यहाँ पर 6.7 इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली पीओलेड पैनल मिल जाती है, वन फोर्टी फोर एच का रिफ्रेश रेट मिलने वाला है, कॉर्निंग के गोरिल्ला ग्लास 5 का सपोर्ट है, साइड फ्रेम पॉलीकार्बोनेट की और, और बैक में वीगन लेदर वाला डिजाइन मिल जाता है। इंडियन स्मार्टफोन बहुत ही अच्छा और लाइट वेट फील होता है। स्नैपड्रैगन सेवन एस जेन टू वाला प्रोसेसर मिल जाएगा, जो कि 20,000 के बजट के अकॉर्डिंग अच्छी परफॉर्मेंस निकाल के दे देता है। स्मार्टफोन एंड्रॉइड 14 के साथ आता है। यहाँ पर फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी और सिक्सटी एट वोट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट मिलने वाला है। बात करूँ कैमरे की, तो बैक में 50 प्लस 13 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा और फ्रंट में 32 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिलता है। स्मार्टफोन के मेन कैमरे में सोनी का लीटिया 700C वाला सेंसर मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छी कैमरा परफॉर्मेंस निकाल के देता है, चाहे बात करें पोर्ट्रेट की, चाहे बात करें वीडियोस की, और फोटोज वीडियोस की जो क्वालिटी आती है वो पंची देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप मैक्सिमम 4K तक की वीडियोस रिकॉर्ड कर पाएंगे। अभी बात करें एक्स्ट्रा फीचर्स की तो देखो I P sixty eight का वाटर रेजिस्टेंट वाला सर्टिफिकेशन मिलता है, जो कि एक प्रीमियम फीचर है। डुअल स्पीकर्स मिल जाएंगे, थिंकसेल की सिक्योरिटी है और करंटली स्मार्टफोन का eight plus one twenty eight GB ROM वाला वेरिएंट ट्वेंटी टू ट्रिपल नाइन में मिलता है, इंक्लूडिंग बैंक ऑफर। 2000 का बैंक ऑफर आता ही रहता है अलग अलग कार्ड्स पे, तो अगर आपके पास बैंक ऑफर अवेलेबल है तो बहुत ही अच्छी बात है। भाई दोस्तों ये तो थे best camera smartphone, और मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए सब्सक्राइब कर दो यार।